नमस्कार दोस्तों, साथियों, मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका ज्योतिष के इस प्रोग्राम में। ये वीडियो जो है वो तुला वालों के लिए है कि उनके लिए आने वाला साल kaisa rhega. जीवन के जो भी क्षेत्र हैं, करियर है, पढ़ाई लिखाई है, जॉब है, काम धंधा है, बिजनेस है, प्रेम जीवन है, पारिवारिक जीवन है, स्वास्थ्य है, माता पिता गुरुओं आदि के साथ संबंध है, उन सब में कहाँ क्या उतार चढ़ाव रह सकता है, कहाँ हमें किन बातों का ध्यान रखना है, अगर कुछ ज्योतिषी रेमेडी है तो उस पर भी ध्यान देंगे। जब भी हम साल के हॉरोस्कोप की बात करते हैं तो जो बड़े ग्रह हैं वो विशेष महत्वपूर्ण होते हैं। बड़े मतलब जिनका गोचर लंबा होता है। जैसे गुरु हर साल एक राशि में रहते हैं पूरी साल लगभग, मतलब उनका एक राशि को करीब एक साल में पार करते हैं। शनि शनि महाराज ढाई साल में करते हैं, इस वजह से शनि बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो तुला वालों ने तो देखा है भाई, पिछले समय में उनकी ढैया चल रही थी, उससे पहले उनकी साढ़े सात ही चल रही थी, तो काफी समय से थोड़ा सा समय टफ तो रहा है, पर वो खत्म होने जा रहा है, कम से कम उस खत्म होने के आसपास है। शनि महाराज पंचम भाव में जाएंगे मकर राशि से कुंभ राशि में सत्रह जनवरी को, तो ढाई तीन साल बाद ये भी समाप्त हो रही है, ढैया भी समाप्त हो रही है, जो ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव परिवर्तन है। पूरी साल रहेगा, इसका क्या असर होगा, उसका क्या इफेक्ट होगा, इस पे आएंगे। इसके साथ साथ आपके लिए दूसरा भी एक बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन होगा, वो होगा जाकर कब, अप्रैल में, 21 अप्रैल को गुरु छठे भाव से सप्तम में चले जाएंगे, जहां गुरु का गोचर अच्छा माना जाता है मीन राशि से मेष राशि में। तो तीन ग्रह के गोचर होते हैं जब हम किसी साल का निर्णय करते हैं, शनि, गुरु, राहु, केतु। उनमें से दो के आपके पॉजिटिव हो रहे हैं इस साल। कहीं ना कहीं गुरु ज्यादा पॉजिटिव हो रहे हैं, पर शनि भी पहले से बेहतर हो रहे हैं। इसके बाद जो तीसरा ग्रह होता है वो राहु केतु होते हैं, वो भी इंपॉर्टेंट होता है, पर इस साल उसकी वजह से कोई बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा ऐसा नहीं कह सकते, क्योंकि वो जाके बदलेंगे उनतीस अक्टूबर तो उनतीस अक्टूबर 2023, जब तक आपकी लगभग दस महीने निकल चुके होंगे। उनका परिवर्तन जो होगा वो भी आपके लिए पॉजिटिव हो रहा है, वो भी पॉजिटिव हो रहा है कि वो सप्तम से आपके छठे भाव में आ जाएंगे। केतु उनके ठीक सामने रहेंगे। केतु लग्न में चल रहे थे जो कि बहुत ज्यादा शुभ नहीं है, वो भी परिवर्तन आपका, और तीनों के तीनों परिवर्तन कहीं ना कहीं बेहतर हो रहे हैं। तो आपको इस साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं और I hope ये साल आपके जीवन में बहुत सारे अच्छे चेंज लेकर आएगा। पर इसके साथ ही मैं आपको ये बता दूं, मैं सिर्फ गोचर के आधार पर बोल रहा हूं, गोचर करोड़ों तुला वालों का है। आपकी कुंडली में कहां क्या योग है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है। पर हां, गोचर के आधार पर आपके लिए साल सुनहरा होगा, यादगार होगा और काफी हद तक महत्वपूर्ण होगा। शनि का गोचर बहुत पॉजिटिव नहीं है, ये भी मैं ऑनेस्टली बताता हूं, पर ढैया से बेहतर है। किन चीजों में बेहतर है, सबसे पहले आ जाते हैं शनि के ऊपर।
शनि कैसे रिजल्ट देंगे? अपने स्थान से रिजल्ट देंगे, अपनी दृष्टि से रिजल्ट देंगे, और जिन भावों से वो त्रिकोण में है, क्योंकि त्रिकोण के जो भाव होते हैं एक दूसरे से जुड़े होते हैं, उससे रिजल्ट देंगे। तो शनि की दृष्टि कौन कौन सी? तीसरी, सातवीं और दसवीं। तो तीसरा यहां पर शनि आएंगे कुंभ राशि में पंचम भाव में 17 जनवरी को। तीसरा यहां से क्या पड़ेगा? 1 2 3 ये पड़ेगा, ये शनि की दृष्टि हुई। सातवां यहां से 1 2 3 4 5 6 7 ये शनि की दृष्टि हुई। और दसवां, सात ये हुआ तो 8 9 10 ये शनि की दृष्टियां हो गई। यहां पर शनि का प्रभाव आएगा। तो पहली दृष्टि, तीसरी दृष्टि, तीसरी दृष्टि शरीर के पराक्रम की, मेहनत की, एफर्ट की, हार्डवर्क की। यहां पर आपको निष्काम काम करना होता है, मेहनत करनी होती है, कर्म करना होता है, तभी रिजल्ट आता है, पर आता है। तृतीय दृष्टि जो शनि, शनि की जहां भी दृष्टियां आएंगी वहां हार्डवर्क, मेहनत, थोड़ा सा एफर्ट ये आता ही है। ये शनि का नेचर है। शनि एक टफ ग्रह है, रूट ग्रह भी हैं और रिजल्ट देते हैं मेहनत के बाद, परीक्षा लेते हैं कड़ी वाली, तगड़ी वाली। तो सप्तम भाव पर आ रही है, पर वहां पे गुरु भी बैठे हैं। और गुरु कब आएंगे? गुरु यहां पर कब आएंगे? अप्रैल में आएंगे। तो अप्रैल तक और अप्रैल के बाद थोड़ा अंतर हो जाएगा। अप्रैल तक थोड़ा सा हार्डशिप ज्यादा रहेगी, मेहनत ज्यादा रहेगी बिजनेस में। अपने पार्टनर के साथ भी थोड़े ड्राइनेस, ड्राइनेस का मतलब यह है कि ऐसा नहीं कि प्यार नहीं है, पर रेस्पॉन्सिबिलिटी आपको ज़्यादा फील होगी, एक दूसरे का काम आ सकता है, एक दूसरे में थोड़ा बहुत मतभेद हो सकता है, और आपके स्पाउस की जो थॉट्स हैं वो आपसे थोड़ा कम मैच करें। पर अप्रैल के बाद इस चीज़ों में कमी आ जाएगी। किसकी वजह से? गुरु की वजह से। पर अप्रैल तक इस बात का ध्यान रखना है। सप्तम भाव बिजनेस का भी है, तो बिजनेस के लिए ना आपको प्रयास करते रहना होगा। एक बार में हो सकता है चीजें ना हो, पर अब पहले की तरह नहीं है कि होंगी नहीं, एफर्ट करोगे तो होंगी, पर थोड़ा प्रयास तो यहाँ पे लगेगा, क्योंकि तृतीय भाव है ही प्रयास का। इसके बाद शनि का जो सप्तम भाव है वो एकादश, शनि से सप्तम जो पड़ रहा है एकादश पड़ रहा है। एकादश भाव आपके थोड़ा ईगो का ध्यान रखना है, ईगो कन्फ्लिक्ट रह सकते हैं, पर आपको लाभ कराएगा। कहाँ से? इस स्टॉक मार्केट आदि से आपको लाभ रह सकता है इस साल। इस आपने कहीं अगर पैसा लगाया था और आप सोच रहे थे कि उसका कोई रिजल्ट निकल के आ जाए तो वो आ सकता है। खास करके कब आएगा? अप्रैल के बाद। पर उसमें दोनों की ही योग, आ, दोनों की ही कहीं ना कहीं प्ले रहेगा आपका, शनि का भी और गुरु का भी, क्योंकि दोनों की दृष्टियां अप्रैल के बाद सेम हो जाएंगी, मिल जाएंगी, एक भाव पर चल जाए, आ, चली जाएंगी, जो कि आपका एकादश भाव बढ़ना है, जो इच्छा पूर्ति का है, तो कुछ इच्छाएं पूर्ण हो सकती है, जो आप चाह रहे थे कुछ ऐसा हो सकता है। एकादश भाव आपके संतान के वाइफ का भी है, तो आपकी संतान की जो वाइफ है या आपके संतान के जो पति हैं उनकी लाइफ में कुछ बहुत बढ़िया बड़े परिवर्तन आ सकते हैं। आपके बड़े भाई बहन की लाइफ में कुछ बड़े परिवर्तन आ सकते हैं। आपके चाचा जी मतलब आपके पिता के जो इमीडिएट छोटे भाई हैं उनकी लाइफ में कुछ अच्छे परिवर्तन आ सकते हैं, आ, खास करके 21 अप्रैल के बाद आपके लिए भी अच्छा ही है। ये आपका नेटवर्क सर्कल बढ़ने वाला है। आपसे कुछ लोग जुड़ेंगे जो काफ़ी जिम्मेदार हैं, ज्ञानी हैं और जो आपको हेल्प कर सकते हैं। आप कहेंगे यार लोगों के जुड़ने से मेरे को क्या फ़र्क पड़ने वाला। देखिए अकेले आप छोटी मोटी लड़ाई तो जीत सकते हो, पर युद्ध जीतना है तो आपको टीम वर्क की महत्वता को समझना ही होगा। और जितने भी महान लोग हुए जिन्होंने कुछ बहुत बड़ा किया उन्होंने इसको समझा है। आप कितने ही दिग्गज हो, तुरम खां हो, बहुत ही हो, पर आप क्या कर सकते हो हद से ज़्यादा। आप कोई एग्जाम निकाल सकते हो मेहनत करके ना, आईएएस बन जाओगे। उसके बाद जब आपको काम करना होगा, फील्ड पे काम करना होगा, तो आपको टीम वर्क आना चाहिए। लोगों से किस तरह से मिल के साथ में कुछ बड़ा किया जा सकता है, ये बहुत ज़रूरी है। और वो सिखाने आ गए हैं आपको शनि महाराज। तो कहीं ना कहीं आपको इस चीज़ की आवश्यकता पड़ेगी, आप लोगों से मिलें, किस तरह से समाज में आप हैंडल कर पाते हैं, या उसको शनि आपको सिखाना चाहते हैं कि आप समाज में मिल के आगे बढ़ पाएं लोगों के साथ। इसके बाद शनि की जो लास्ट दृष्टि है वो धन के भाव पर है। इसीलिए पंचम को मैंने कहा बहुत बढ़िया तो नहीं है कि जो मनी आएगी उसको सेव करने में थोड़ी दिक्कत होगी, और एफर्ट करके हार्ड वर्क के आप सेव कर पाओगे। जो आएगा वो कहीं ना कहीं आपको लगाने के लिए रहेगा, कुछ ना कुछ ऐसा निकल के आएगा जहां आपको पैसा देना है या उसका खर्चा करना होगा। इस तरह से थोड़ा सा ये भाव जो है आपके भाई बहन, माता पिता, फैमिली का भी है, खास करके माता पिता का कुछ ज़्यादा ही है। तो अपने माता पिता के साथ या आपकी कोई इनहेरिटेंस या आपके परिवार की कोई धन का कोई इस तरह का मसला है तो वहाँ पर चीज़ें एकदम से सॉल्व होना ज़रूरी नहीं है, थोड़े डिले हो सकती हैं, देरी हो सकती है। साथ में ये भाव आपके चेहरे का है, आपकी वाणी का है, खाने पीने का है। तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है कि आप खाना पीना सात्विक लें, स्वच्छ लें। तामसिक भोजन की तरफ भी कई बार शनि ले जा सकते हैं, एडिक्शन आदि जो होता है उसकी तरफ भी शनि कई बार ले जा सकते हैं अगर आप ध्यान नहीं रखेंगे तो। तो ये शनि का रिजल्ट किससे आया? दृष्टि से आया। इसके अलावा शनि किस चीज से रिजल्ट देंगे? आपके जिनसे वो त्रिकोण है। एक बात और, इस धन के भाव में स्कॉर्पियो है। स्कॉर्पियो मतलब एक चीज समाप्त होती है, डेथ और रिवर्थ। तो धन के नए सोर्स बन सकते हैं, कोई पुराना सोर्स खत्म हो सकता है, इस चीज का भी है। या फिर आपका कोई सोर्स ही ना हो तो आपकी नया सोर्स बन जाए, तो वो भी एक क्या कह सकते हैं, बदलाव आ गया, ट्रांसफॉर्मेशन आ गया। तो जहां पर स्कॉर्पियो है वहां पर ट्रांसफॉर्मेशन आएगा, परिवार के प्रति रिश्तों में, नजरियों में बहुत बड़ा बदलाव आएगा आपका। हो सकता है आप तक आप अपने माता पिता की आ, जो है सिर्फ कमियों पे ध्यान दे रहे हो किसी कारण से, और अब शायद आप उनके गुणों को भी देखने लगें, क्योंकि हर व्यक्ति में गुण दोष तो होते ही हैं। अगर आपको सिर्फ दोष दिख रहे हैं तो इसका मतलब आपकी आंखें आधी बंद हैं, आधी खुली हैं, और आध खुली आंखों से आप कुछ भी करोगे उसमें मामला गड़बड़ी होगा। कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है कि उसमें गुण नहीं है, तो उसका भी आपको आभास होना चाहिए। ये भाव आपके परिवार का भी है, तो आपके परिवार में कोई बड़ा चीज़ें इवेंट हो सकते हैं, आपके परिवार में कोई बहुत कोई बहुत बड़ा कर सकता है, आप आप भी कर सकते हो, आपकी फैमिली में से कोई कोई बड़ा चेंज आ सकता है। ये स्कॉर्पियो दिखा रहा है। अब दृष्टि के साथ साथ शनि त्रिकोण का भी रिजल्ट देंगे, जिन भाव से त्रिकोण में है। एक्चुअली वैदिक ज्योतिष में उसी का पार्ट है कहीं ना कहीं, नाड़ी ज्योतिष हम बोलते हैं, उसमें त्रिकोण के जो भाव होते हैं वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़े होते हैं। एक पाँच नौ, तो जहां से भी ग्रह बैठा है वहां से पंचम अगर हम चलते हैं एक दो तीन चार पाँच, तो ये भाव जुड़ा हुआ है इस भाव से। और नवम चलें, जैसे पांच गए तो छह सात आठ, देखिए ये होगा सातवां, आठ नौ, ये तो ये भाव भी प्रभावित करेंगे शनि। तो इन भाव किस भाव को दिखाते हैं? नवम भाव आपका क्या है? पिता है, गुरु है, हायर एजुकेशन है, धर्म है, टूर ट्रेवल है, कुछ चीज़ का आविष्कार करना है, कुछ नया करना है, तो ये सब चीज़ें हो सकती हैं। अब्रॉड एजुकेशन मिल सकती है हायर एजुकेशन के लिए। अब यहाँ पर पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा बहुत हद तक डिपेंड करेगा आपकी कुंडली में बुध की स्थिति कैसी है, क्या वो किसी राजयोग में है, क्या यहाँ पर कोई अच्छा योग बना हुआ है। ये भाव लक्ष्मी का भी, धन पैसा भी आ सकता है। लग्न पर दृष्टि आ रही है तो लग्न मतलब आप, आपकी प्रतिभा, आपका समाज में स्टेटस जरूर बदलेगा, कुछ ना कुछ बदलाव जरूर आएगा, जॉब लगेगा, नौकरी लगेगी, व्यापार बढ़ेगा, कभी कभी घट भी सकता है। अगर यहाँ पर कोई दुर्योग है तो वो भी इफेक्टिव हो सकता है, वो भी एक्टिव हो सकता है। तभी तो ये गोचर फल है ना इतने सारे लोगों का, किसी का अच्छा होगा किसी का बुरा होगा। हाँ, वो मासेस में देखा जाए तो सिक्सटी परसेंट जो है चेंज जो है वो पॉजिटिविटी पर है, तो आ, बहुत सारे लोगों के लिए चीजों में बदलाव अवश्य आएगा, इसको हम कह सकते हैं। इसके साथ साथ शनि जिस भाव से दसम है, अष्टम है, वहां पर भी बहुत बड़ा परिवर्तन लाएंगे। और जिस भाव से वो दसम आ रहे हैं, आपको जान के हर्ष होगा कि वो भाव है, जिस भाव से वो अष्टम आ रहे हैं, आठवें भाव में जा रहे हैं, वो भाव है दसम भाव। और दसम भाव होता है आपकी समाज में स्थिति, आपका करियर, आपको लोग कैसे देखते हैं, आपको लोग कैसे जानते हैं, उसमें बहुत बड़ा परिवर्तन आने वाला है। नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है। पॉजिटिव के चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि बाकी के सारे गोचर आपके अच्छे हो रहे हैं, खास करके अप्रैल के बाद गुरु भी और अक्टूबर के बाद राहु भी पॉजिटिव हो जाएंगे।
तो ये ध्यान रखना है कि करियर इस साल एक इंपॉर्टेंट है, वहां पर फोकस काफी रखना है आपको। ये हो गया शनि का गोचर। अब शनि के बाद जो दूसरा परिवर्तन आ रहा है वो गुरु का आ रहा है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके लिए सुखद है, बढ़िया है कि गुरु अप्रैल तक तो यहाँ रहेंगे छठे भाव में। छठे भाव में जो गुरु थे कहीं ना कहीं पढ़ाई लिखाई के लिए, शिक्षा के लिए उतने बेस्ट नहीं थे। फॉरेन फॉरेन एजुकेशन के लिए ठीक है। यहाँ से गुरु की दृष्टियां कार्य जॉब में मेहनत कराएगी, हार्डवर्क कराएगी, खर्चा भी काफी रहेगा, कुछ धन अर्निंग भी कराएगा, आपकी परिवार में कुछ अच्छा हो सकता था। और जो गुरु का जो गोचर है वो इस चीज को दिखा रहा था आपका। पर अब जो बदलाव आएगा वो आएगा सप्तम में गुरु जाएंगे। शादी कराते हैं, विवाह कराते हैं, व्यापार में अच्छा है, कर्म के लिए भी अच्छा है। कर्म मतलब ओवरऑल आपको जैसे काम मिल गया, जॉब मिल गया, पार्टनर्स मिल गए वो, और दोस्त फ्रेंड्स बनते हैं। आपकी जो आउटर लाइफ है, बाहर की जो लाइफ है वो बढ़ जाती है। अगर आपका काम लोगों से जुड़ा हुआ है तो बहुत ही बढ़िया है। यहां से गुरु आपके लाभ को भी बढ़ाते हैं। लग्न को देखकर, लग्न को जब देखेंगे और ये भाव एक्टिव भी हो रहा था शनि के थ्रू, तो आपको दूरदृष्टि देंगे, आप आगे की सोचोगे, आप बड़ा सोचोगे, आप छोटी मोटी बातों में नहीं पड़ोगे। वो इसका मतलब क्या हुआ, देखिए कुछ लोग होते हैं ना, उनकी लाइफ में कुछ मुसीबत आ जाए, कोई काम ना हो, कोई दिक्कत आ जाए तो उनके सपने धरे रह जाते हैं। उनकी लाइफ में कुछ बहुत अच्छा हो जाए तब भी सपने छोड़ देते हैं। मतलब मतलब उनको कुछ बनना है, कुछ करना चाहते हैं, कह तो रहे हैं, पर उनको अगर कोई छोटा मोटा कोई काम है ऐसा, कहीं से पैसा आ गया, धन आ गया, कहेंगे यार पैसा तो है, खाने पीने को एंजॉय हो रहा है, कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, क्या पड़ा है, है ना। तो इसको आप कह सकते हो सपने कहने को तो है पर कुछ है भी नहीं एक तरह से देखा जाए तो। दिक्कत आए तो सपने छोड़ देते हैं, कुछ ज़्यादा अच्छा हो जाए तो सपने छोड़ देते हैं। और सपने तो वो होते हैं जो आपको रात को सोने भी नहीं देते। मतलब उनको आप पैसे, धन या किसी मेटेरियल चीज़ के लिए नहीं कर नहीं करते, वो आपके लिए होते हैं, आपकी पहचान बनानी होती है, आपको कुछ करना होता है। उसका मतलब किसी धन, पैसे, घर, गाड़ी, मकान से नहीं होता है। नहीं तो वो मकान आपकी कमजोरी बन जाएगा, क्योंकि आपने तो मकान के लिए कहा था, मकान बन गया तो आपका आप तो क्या हो गया, आप क्या करना आगे चल के, है ना। और वो इस बात को समझते हैं कि सेटिस्फैक्शन अलग चीज है और आगे बढ़ते रहना अलग चीज है। जो बढ़ता रहता है वही स्वच्छ रहता है। जैसे जल है, जल जब तक बहता रहेगा तब तक स्वच्छ रहेगा। वो अपना पर्पज पूरा कर रहा है दूसरों के लिए। जल का पर्पज है पोषण करना, वो स्वच्छ जल ही कर सकता है। जो चलता रहे, जो बढ़ता रहे, जो अपग्रेड होता रहे, वही मनुष्य के साथ है। और सेटिस्फैक्शन एक अलग चीज है। ऐसा नहीं आप आगे बढ़ोगे तो सेटिस्फाइड नहीं रहोगे, आप जितने स्माइल और सेटिस्फाइड रहोगे उतने ज़्यादा आगे बढ़ोगे। इसको समझना थोड़ा मुश्किल है, पर जो समझ गया वो सक्सेसफुल है। और यही गुरु आपको सिखाने आ रहे हैं। गुरु ज्ञान है, गुरु वो ज्ञान है जो शब्दों से परे है, जो किताब का निचोड़ होता है ना उसको।
वन टू थ्री तो सब सीख लेते हैं किताब से, मैथमेटिक्स सीख सकते हैं, पर वो उसको समझ पाना, उसका जीवन में क्या उपयोग है, उसको हम ज्ञान बोलते हैं किसी चीज का। तो वो देना चाहते हैं गुरु। आपके स्पाउस के लिए भी बढ़िया है, पार्टनर के लिए भी अच्छे हैं। आपके छोटे भाई बहनों का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल आपकी लाइफ में लेकर आएंगे, कंपटीशन लाएंगे, मेहनत लाएंगे, और वो मेहनत आपको आगे बढ़ाने वाली होगी। तो हार्डशिप ला रहे हैं, पर वो हार्डशिप आपको कुछ सिखाएगी, जैसे कि एग्जाम आता है जो हमको सिखाता है। तो गुरु का गोचर बहुत अच्छा होगा। इसके बाद साल के एंड में राहु का गोचर भी छठे भाव में आएगा, वो भी आपके लिए पॉजिटिव है। छठे भाव में जब राहु आते हैं तो शत्रु समाप्त करते हैं। अब खास बात है कि शत्रु समाप्त करते हैं मतलब शत्रु तो बनाएंगे थोड़े से, रोगों से छुट्टी देते हैं, मतलब थोड़ा स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है, पर उससे निकाल लेंगे आपको। रोग, ऋण, शत्रु, ऋण हो सकता है कि थोड़ा बहुत धन के मामले में उतार चढ़ाव भी लाए राहु, पर उससे निकाल भी लेंगे। अल्टीमेटली अच्छे हैं, फॉरेन विदेश ले जाने के योग बनाएंगे। स्पिरिचुअलिटी अध्यात्म के लिए भी अच्छे रहेंगे। यहां बैठकर थोड़ा सा आपको मैरिज लाइफ में अपने पार्टनर से बना के जरूर रखनी पड़ेगी, क्योंकि इस भाव से बारे में है, पर आपको इनहेरिटेंस आदि दिला सकते हैं। भाग्य बढ़ाने वाले होंगे, अब्रॉड ले जाने वाले होंगे यहां बैठे राहु। लाभ जो होगा, वो जो लाभ होगा, जो इनकम होगी, उसको भी बढ़ाएंगे आपके। पर बड़े भाई बहन या सीनियर्स या जो आपसे जो बड़े हैं उनसे थोड़ा मतभेद करा सकते हैं, ये थोड़ा राहु का करना है। तो आपने सारे बहुत सारे महत्वपूर्ण जो साल के महत्वपूर्ण गोचर है वो आपने देख लिया। हर महीने का तो डिटेल में हो गई, पर फिर भी हर महीने के लिए हम आपके लिए शुक्र को ले लेंगे, क्योंकि शुक्र लग्न के स्वामी हैं, तो लग्न बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अगले इसमें हम लग्न को देख लेते हैं कि शुक्र आपके कैसे जाएंगे जनवरी से लेके दिसंबर तक, उससे एक आइडिया हो जाएगा कि हर महीने क्या-क्या होगा। चलिए शुरुआत करते हैं आप महीनों को लेकर। तो शुक्र को भी हम लेंगे हर महीने, पर उससे पहले एक थोड़ा सा एक और तरीका है गोचर का कि साल के शुरुआत में जो है ना वो ग्रह कैसे हैं, वो भी कहीं ना कहीं एक आईना होते हैं कि पूरी साल को मोटा मोटा क्या होगा, क्योंकि एकदम डिटेल में तो महीने में ही जा पाएंगे जब मंथली जो हॉरोस्कोप होगा उसमें, पर इसमें भी एक कोशिश करेंगे। तो देखिए ये साल के पहले दिन का हॉरोस्कोप है, जिसको हम बोलते हैं कहीं ना कहीं एक बड़ी पिक्चर होती है जिसका हमको ध्यान रखना चाहिए। जो बदलाव आए उनके बारे में हम बात कर चुके हैं, चाहे वो गुरु का हो, शनि का हो, राहु का हो। पर ये जो पहले दिन का हॉरोस्कोप है ये कहता है कि लग्न में केतु हैं। लग्न में केतु है मतलब थोड़ा सा आपको बुद्धिमानी से काम लेना होगा, सोच समझ कर निर्णय करने होंगे, खास करके अपने बारे में। आप दूसरों के बारे में अच्छी राय दे पाओगे। आपसे कोई सलाह लेने आता है या फिर आपका काम ही ऐसा है, आप डॉक्टर हो सलाह देते हो, कंसल्टेंट हो, साइकोलॉजिस्ट हो, दूसरे को आप बहुत अच्छी सलाह दे पाओगे, पर खुद में, खुद के बारे में जब कोई सही निर्णय लेना होगा उसमें आपको थोड़ा कंफ्यूजन रह सकता है, तो उसका आप थोड़ा सा ध्यान रखें। गणेश जी की पूजा करें, बहुत बढ़िया रहेगा पूरे साल। हालांकि अक्टूबर में जाके केतु बदलेंगे, पर यह प्रभाव इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्टूबर तक तो आ, दस महीने निकल चुके होंगे और राहु का जो प्रभाव बताया वो अक्टूबर के बाद बताया। हालांकि ये बहुत समय से चल रहा है तो आप जानते होंगे, पर फिर भी नई साल है तो पूरा एक थोड़ा सा बनता है कि कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा सबके बारे में बताया जाए। दूसरा, राहु चंद्रमा शुरुआत में है, तो चंद्रमा राहु के साथ इसको कुछ लोग बुरा मानते हैं, कहते हैं भाई ग्रहण योग है। ग्रहण का मतलब क्या होता है, इस बात को तो हम ध्यान ही नहीं देना चाहते। भाई ग्रहण योग तो हर कोई जो ग्रह है वो ग्रहण ही कर रहा है ना आपको। ग्रह बोलते ही इसलिए कि वो ग्रहण लगा देता है, किस पर? मन पर, आत्मा पर, और तभी तो वो हमारी डेस्टिनी की तरफ हमें ले जाता है। ग्रह वो होता है जो आपको ग्रहण लगाता है, आपको एक विशेष दिशा में ले जाने की कोशिश करता है। ले जाए जरूरी नहीं है क्योंकि आपके पास बुद्धि है, आत्मा है और आपके अंदर उस प्रभु का प्रकाश है जिसके प्रकाश से ग्रह भी चमकते हैं। तो वो अगर आप समझ चाहें तो आप अपनी डेस्टिनी को थोड़ा इधर उधर कर सकते हैं, उसमें कोई नो डाउट इस, इसके लिए। पर ग्रह इसीलिए उसको बोलते हैं कि वो ग्रहण लगाते हैं। अब चंद्रमा और सूर्य के ग्रहण को ज्यादा इंपॉर्टेंस क्यों दे दी? क्योंकि चंद्रमा मन है, चंद्रमा मन सो जाता है, और अक्सर लोग वही करते हैं जो उनका मन करता है। इवन लोग इसमें गर्व महसूस करते हैं कई बार, भैया हम तो वही करते हैं जो हमारा मन करता है, और वास्तव में वो कह रहे होते हैं भैया हम तो सर्वेंट हैं, नौकर हैं अपने मन के। तो इसमें यही गलती है कि राहु चंद्रमा जब साथ में हो तो मन बड़ा स्ट्रांग होता है, इसीलिए इसको गलत भी मानते हैं। पर यह शक्ति योग भी है, क्यों? कि अगर वो मन सही रास्ते पे हो तो, जैसे कृष्णा बोलते हैं यही मन तुमको इच्छाओं के भोगों के पीछे भी ले जा सकता है, पर यही मन आपको आपके लक्ष्य, गोल, कुछ करना, कुछ बड़ा करना, ईश्वर परमात्मा उस तरफ भी ले जा सकता है। तो अच्छा योग भी है, बुरा योग भी है, बस यहाँ डायरेक्शन का ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर ना पावर बहुत है मन की, तो एक बार किसी लाइन में मुड़ गए तो रोकना मुश्किल हो जाएगा आपको। तो सही डायरेक्शन रखें इस साल में, पूरे साल में, क्योंकि साल के शुरू का है तो इसका असर कहीं ना कहीं ओवरऑल कहते हैं ना, शुरुआत ही किसी चीज की बता देती है कि एंड क्या होगा, उस तरह से। मंगल आपके अष्टम में आ रहे हैं। अब अष्टम में जब मंगल आते हैं तो सास ससुर के साथ कुछ मतभेद रह सकते हैं, मैरिज लाइफ में भी थोड़ा ध्यान रखना है। ऊपर से राहु केतु का जो है ये भी आपको ना दूसरे लोगों से थोड़ा सा कहीं ना कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग कराता है। किसी ने कहा है कि जिंदगी गुजर गई दूसरों को खुश करते करते, जो अपने थे वो कभी खुश हुए नहीं और जो खुश हुए वो अपने नहीं थे। अब ये थोड़ा कहने की बात है, ऐसा भी नहीं कि किसी के अपने खुश होते नहीं है, बस कहने की बात है कि आप किसी को खुश करते करने की कोशिश में ना रहें, अपनी वैल्यू भी रखें दुनिया में। सूर्य भी सिर्फ रात को चमकता है, मतलब कि चंद्रमा, और सूर्य दिन में चमकता है, ऐसा नहीं हर समय चमकता है। तो अगर आप हर समय अवेलेबल हैं तो आपकी वैल्यू घट जाती है। और सूर्यदेव जो कि स्वयं ईश्वर हैं, वो भी पूरी तरह हर तरह नहीं, हर जगह नहीं चमकते हैं, उनका भी नियम है, उनका भी लॉ है और जिसको वो फॉलो करते हैं। तो आपके भी कुछ वैल्यूज हैं, नियम है, लॉ हैं जो आपको फॉलो करने चाहिए अपनी लाइफ में, चाहे वो अपने हो या पराए हों। उससे ऐसा नहीं होता है कि आपकी कीमत कम होगी या लोग आपको कम ज़्यादा पसंद करेंगे, बल्कि उल्टा ज़्यादा पसंद करेंगे जब अपने नियमों पे चल रहे हैं, आप अपने पैरों पे खड़े हैं, आप किसी की हेल्प कर सकते हैं, आप अपने डिसीजन पे स्ट्रांग हैं। तो ये चीज़ हमको सीखनी है जब राहु चंद्रमा साथ में होते हैं, क्योंकि चंद्रमा मन सो जाता। अब अब मंगल का भी इसमें रोल आ गया कि भाई लड़ाई झगड़े से थोड़ा बचना है यहाँ पे, तो ख्याल रखना एक दूसरे का। बोलते हैं ना कि वाणी ऐसी बोलिए मन का आपा खोए, औरों को शीतल करे आपहु शीतल होए, क्योंकि वाणी का भाव है, ये परिवार का भाव है और रिश्ते बहुत अनमोल होते हैं, महत्वपूर्ण होते हैं, उसको बना के रखने की कोशिश करनी चाहिए। उसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप अपनी वैल्यूज़ को हटें आप उससे, कई बार चुप रह जाना काफ़ी होता है शब्दों से ज़्यादा। कई बार किसी का जवाब ना देना ही आपकी जीत होती है, क्योंकि जब बड़े बड़े लक्ष्य हों तो छोटी मोटी लड़ाइयों में अपना फोकस जो है डिस्टर्ब नहीं करते हैं। तो राहु यहाँ मंगल हमको ये सिखा रहे हैं, पूरे साल इस बात का ध्यान रखना है। बाकी मंगल घूमते रहेंगे वो एक अलग है, कुछ मेन मैसेज आते हैं जो हमको ध्यान देना है। सूर्य बुध साथ में है और ये अच्छा योग बन रहा है आपके तृतीय भाव में, मतलब अगर आप कम्युनिकेशन अच्छा करोगे तो आपको धन भी आएगा, पैसा भी आएगा, लाभ भी रहेगा। थोड़ा बहुत ट्रैवल आपको करना पड़ सकता है, थोड़ा सा थोड़ा सा आपको प्रताप दिखाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, उससे आपको समझौता नहीं करना है। अक्सर हम बड़े लोगों की ना सफलता देखते हैं, उनका प्रयास कोई नहीं देखता। ऐसा अब्दुल कलाम जी ने भी कहा है, ऐसा एक कहानी भी है, बहुत सारी ऐसी कहानी, एक नहीं हर सफल व्यक्ति की ये कहानी है। पिकासा जी हैं, उनकी एक कहानी है कि वो कहीं गए तो उनको जो ड्राइंग करते थे उनको एक महिला मिली, उसने कहा कि आप क्या आप मेरे लिए आप कोई चित्र बनाएंगे, तो उन्होंने बनाया, तीस सेकंड में एक अच्छा सा चित्र बना दिया, उसकी हूबहू बड़ी खुश हुई महिला। तो पिकासा जी थे, उन्होंने कहा कि भाई ये जो मैंने लिए आपके लिए बनाया शायद पचास साठ लाख की होगी। तो उसको यकीन नहीं हुआ, पर हाँ उसने thank you thank you जरूर कहा, पर वो चेक करना चाहती थी कि ऐसा कैसे तीस सेकंड में पचास लाख की। उन्होंने नीचे साइन भी किया था। तब उसको ड्राइंग को लेके जब वो गई तो कहा जो दुकान जो भी थी उन्होंने कहा कि हाँ we can pay you for it fifty lakh sixty lakh, Picasa ji की पेंटिंग है। उसको बड़ा आश्चर्य आया, यार तीस सेकंड में इस आदमी ने बताओ पचास साठ लाख की तस्वीर, क्या बात है। तो कई सीखने के लिए कि मुझे भी सीखना है कि कैसे पचास लाख की पेंटिंग या साठ लाख की पेंटिंग जो है तीस सेकंड में बना सकते हैं। बात है समझने की, मैसेज जो कहानी में छुपा है। तो पिकासा जी वो बोलते हैं ये मेरे को तीस साल या चालीस साल लगे ये सीखते सीखते कैसे तीस सेकंड में हम पचास लाख की। तो आपको भी पेशेंस रखना होगा, मेहनत करनी होगी, हार्ड वर्क करना होगा, तब जाके आपको आप उस स्थिति में पहुंचते हैं। हालांकि जब हम ऐसे ही देखते हैं तो ऐसा लगता है इस पेंटिंग में क्या रखा है, थोड़ी देर में बना दी होगी या इस तरह से।
वो बोलते हैं ना, जौहरी की परख या हीरे की परख तो जौहरी को होती है, तो वो वाली बात है। मेहनत कीजिए लाइफ में। और ये कौन कराने हैं? सूर्य और बुध। और क्या वादा कर रहे हैं कि धन का लाभ का स्वामी तृतीय भाव में आ रहा है, परा, पराक्रम से लाभ होगा, मैं इनकम आएगी आपके पास, मेहनत होगी पर उससे लाभ भी होगा। सूर्य भी है, सूर्य है ना, सूर्य जो है लियो के स्वामी होते हैं। 5 नंबर जो है लियो को दिखाता है और लियो का स्वामी अपने से 1 2 3 4 पंचम में जा रहा है, अच्छा ये त्रिकोण में जा रहा है पहली बात तो। दूसरी बात अग्नि साइन में जा रहा है जिसमें सूर्य अच्छा करते हैं। बुध भी अग्नि के लिए अच्छे हैं। बुध का वैसे तत्व पृथ्वी तत्व होता है, पर सूर्य बुध की जो केमिस्ट्री है वो अच्छी मानी जाती है। साथ में बुध आपके भाग्य के स्वामी है, मतलब आपका पराक्रम मेहनत अगर इस साल करती हो तो काफी हद तक आपका भाग्य भी साथ देगा, आपका लाभ भी होगा। हाँ, सेविंग आप थोड़ी कम कर पाओगे और आपको कहीं इनहेरिटेंस आदि से लाभ हो सकता है, ये भी ये साल बताना चाहती है। इसके साथ साथ शुक्र बुध साथ में है, मतलब एक वो तो रहेगा आपस में कंफर्ट और मेहनत के बीच में एक युद्ध सा रहेगा। मन कहेगा थोड़ा आराम करें, पर कोई इंपॉर्टेंट काम भी होगा। अगर आप उसे टाल दोगे तो आनंद तो मिलेगा पर करियर में उतनी ग्रोथ नहीं मिलेगी। पर अगर आप समझ पाओगे कि पानी का स्वभाव तो बहना है, बहते रहना है, रुक जाना नहीं है, भले ही रुक जाने में थोड़ा कंफर्ट हो, तो फिर आपको तरक्की ज़्यादा मिलेगी। ये सूर्य, ये शुक्र और शनि साथ में कह रहे हैं, आपके लिए राजी होगा शुक्र शनि का साथ में होना शुरुआत में। क्यों? क्योंकि शुक्र आपके लग्नेश हैं और शनि आपके योग कारक ग्रह हैं, तो अच्छा चार्ट है आपका ओवरऑल। गुरु छठे भाव में है तो संतान के प्रति थोड़ा सा ध्यान रखना है। पुत्र आदि प्राप्ति करना आप चाहते हो, शादी विवाह करना चाहते हो तो अप्रैल के बाद थोड़ा सा ज़्यादा है। मैरिज लाइफ के लिए भी अप्रैल के बाद थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है। क्यों? कम से कम गुरु यहाँ पर आ जाएंगे और राहु तो यहाँ पर अक्टूबर से हटेंगे, पर गुरु के आने से कहीं ना कहीं ज्ञान बुद्धिमानी से अगर आप काम लोगे तो रिश्तों में थोड़ी बेहतरी आ जाएगी और रिश्तों के लिए बहुत ही बढ़िया जाके हो रहा है आपका अक्टूबर के बाद। तो ये आ गया पूरी साल की एक ओवरऑल पिक्चर। अब आ जाते हैं हर एक महीने पर। अब हर एक महीने में जब आएंगे तो हम इन सबको नहीं लेंगे फिर से कि अब राहु क्या कर रहे हैं, गुरु क्या कर रहे हैं, शनि क्या कर रहे हैं, जिनको हम डिटेल में बता चुके हैं। अब वही शुक्र और बुध और बाकी जो ग्रह हैं उनको देख लेते हैं। देखिए शुक्र की अगर बात करें तो महीने के शुरुआत में ही आपका लग्न के स्वामी चौथे भाव में बैठे हुए हैं। चौथा भाव क्या होता है? घर, गाड़ी, भूमि, वाहन, बंगले का होता है। और सत्रह दिन तक वैसे घर, जमीन आदि से संबंधित कोई सफलता आपको मिल सकती है, पर फिर भी मैं आपसे ये कहूंगा कि सत्रह जनवरी के बाद ही ज़्यादा कुछ बड़ा चेंज लाने की कोशिश करें, क्योंकि मंगल और बुध जो हैं वो आपके वक्री रहेंगे और बुध आपके भाग्य के स्वामी है। मतलब भाग्य किसी पुरानी चीज़ से तो उभर सकता है, पर अगर कोई नई चीज़ टेस्ट करोगे, किसी नई चीज़ में कूदोगे सत्रह जनवरी के, तो थोड़ा हो सकता है कि कई बार प्रयास करना पड़े। शुक्र कब तक रहेंगे यहाँ पर आपके चौथे भाव में? ये रहेंगे इक्कीस जनवरी तक। इक्कीस के बाद वो यहाँ आ जाएंगे। आपके एक एक ग्रह को, जो बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह हैं उनको घुमाएंगे, जिससे हमें पता चले इवेंट जो आएंगे। अब जब पंचम में आएंगे तो पढ़ाई लिखाई के लिए अच्छा है, स्कॉलरशिप के लिए अच्छा है। ये समय कब रहेगा आपका?
22 जनवरी से 14 फरवरी तक पढ़ाई लिखाई के लिए, स्कॉलरशिप के लिए अच्छा है। स्टॉक मार्केट आदि से आपको इस समय में लाभ हो सकता है, लाभ हो सकता है स्टॉक मार्केट आदि में। स्त्रियों से आपको लाभ रहेगा, फीमेल संतान मतलब स्त्री संतति की प्राप्ति आपको हो सकती है, जो बहुत अच्छी बात है। और इसके बाद जो है शुक्र कुंभ से मीन में जाएंगे, यहां जाकर वो उच्च के हो जाते हैं। तो एक तरफ तो लग्नेश आपका छठे भाव में चला गया, दूसरी तरफ शुक्र उच्च के हो गए। अच्छे रहेंगे बुरे रहेंगे, कुछ लोग इसको बुरा कहेंगे, कुछ लोग इसको अच्छा कहेंगे। बात क्या है, सही क्या है कि दोनों तरह का रिजल्ट है। स्वास्थ्य स्वास्थ्य में दिक्कत दे सकते हैं, और स्वास्थ्य अटका तो सब कुछ अटका, उस नजरिए से तो बुरे हो गए। दूसरे नजरिए से क्योंकि आपकी जन्म को कुंडली भी है, आपकी अच्छी दशाएं महादशाएं हुई, यहाँ पर कोई शुभ योग हुआ तो किसी कंपटीशन में आपको विजय दिला देंगे, फौरन यात्रा करा देंगे, विदेश ले जाएंगे आपको। लगन से देखेंगे, चंद्र से देखेंगे, रिजल्ट दोनों से देख सकते हैं जैसे हमने कहा है। और साढ़े साती को छोड़ के बाकी सारे रिजल्ट लगन से ज्यादा एक्यूरेट आते हैं, साढ़े साती ढैया चंद्रमा से ज्यादा एक्यूरेट आती है। इसके बाद देखिए शुक्र का ये प्रभाव आ गया छठे भाव में, तो डरने की आवश्यकता नहीं है। स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखना है, डाइट वगैरह का हल्का सा ध्यान रखना है, लड़ाई झगड़े से बचना है। ये मीन के हो गए, उच्च के हो गए यहाँ पर शुक्र। अब इसके बाद मीन से कहाँ जाएंगे, मेष में जाएंगे। अब मेष में क्या करेंगे, ये 12 मार्च से 5 अप्रैल तक मेष में रहेंगे। जब चंद्र को निकाल ही देते हैं क्योंकि हर ढाई दिन में बदलते हैं, हो नहीं पाएगा। अब शुक्र का सप्तम में गोचर उतना पॉजिटिव नहीं मानते हैं। कारण क्या है, एक तो शुक्र सप्तम भाव के कारक हैं, वहां पर अगर कोई नेगेटिव प्रभाव आपकी कुंडली में हुआ तो फिर मर्यादा का ध्यान रखना पड़ेगा, मैरिज में थोड़ी दिक्कत कर सकते हैं, स्पाउस को दिक्कत कर सकते हैं। अगर पॉजिटिव प्रभाव हुए आपकी कुंडली में बहुत ज्यादा तो फिर चूंकि यहाँ पर राहु का प्रभाव है, अक्टूबर में बदलेगा, तो फिर आपकी फॉरेन चीजों से लाभ हो सकता है, आपका कोई फॉरेन पार्टनरशिप हो सकती है, विदेशों से लाभ हो सकता है, किसी फॉरेन वक्त फॉरेन व्यक्ति या दूर धर्म के व्यक्ति से आपकी शादी विवाह हो सकता है। तो ये पॉजिटिविटी भी यहाँ पर है। पर नॉर्मली सप्तम में शुक्र को थोड़ा बढ़िया नहीं मानते। कार्य के क्षेत्र में भी आपको छोटी छोटी बातों में ना कोई गलती ना हो जाए, इसका हल्का सा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि इस भाव से ये दूसरा भाव है। और ये कब तक चल रहा है आपका, 12 मार्च से लेकर 5 अप्रैल तक। 5 अप्रैल के बाद शुक्र आपके यहाँ आ जाएंगे। फिर से आपको मैरिज लाइफ में थोड़ा ख्याल रखना है इस समय में। सास ससुर की लाइफ में कोई बड़ा परिवर्तन आ सकता है, कोई गिफ्ट मिल सकता है, इनहेरिटेंस आदि मिल सकती है, धन के हिसाब से भी अच्छा है, पर स्वास्थ्य का ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ शुक्र अपनी ही राशि में है तो अच्छा भी है, पर लग्नेश होके अष्टम में है और लग्न से अष्टम में जा रहा है लग्नेश, तो स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा ध्यान रखना है। आपको अपनी कैपेबिलिटी से ज्यादा दूसरों के थ्रू लाभ हो सकता है, या फिर स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, सडन गेन, अकल्ट, ज्योतिषी, इन सब चीज़ों से लाभ हो सकता है। इंट्यूशन से आपको लाभ हो सकता है, अदर पीपल मनी से लाभ हो सकता है, इन्वेस्टमेंट से लाभ हो सकता है। पर स्वास्थ्य के मामले में थोड़ा सा, और जो नॉर्मल जो काम होते हैं नॉर्मली उसमें थोड़ा सा बहुत बेस्ट नहीं कहेंगे, क्योंकि लग्नेश अपने से अष्टम जा रहा है। आपकी दूर यात्रा के लिए अच्छा, समुद्री यात्रा के लिए अच्छा है। समुद्री यात्रा तो आजकल कौन करता है, सडन यात्राएं जो होती है ना, सडन कुछ जर्नी का यहाँ पे चांस बन सकता है। इसके बाद शुक्र भाग्य में जाएंगे, बहुत बढ़िया है, भाग्य का लाभ होगा, पिता के लिए भी अच्छा होगा, कुछ गौरवशाली क्षण आपके आ सकते हैं, आपको डिप्लोमा स्कॉलरशिप आदि मिल सकती है। प्रेम के लिए अच्छा है, शादी विवाह के लिए बढ़िया है ये, मतलब आपस में संबंधों के लिए उसमें आपकी घनिष्ठता आएगी गुरुओं से, पिता से। ये समय कब रहेगा? जब शुक्र मिथुन में रहेंगे, ये रहेगा आपका 5 मई से लेकर 29 मई तक, अच्छा समय है। इसके बाद शुक्र आपके दसम भाव में जाएंगे, करियर के भाव में। वैसे तो ये अच्छा है भाई, करियर के भाव में जा रहा है लग्नेश, पर नौकरी में बदलाव ला सकते हैं, जॉब में चेंज आ सकते हैं, पार्टनर आपके बदल सकते हैं, उतना भी बढ़िया नहीं है। एफर्ट हार्डवर्क आपको थोड़ा ज़्यादा करना पड़ेगा इस समय में। महिलाओं के खास खासकर सम्मान करें, उनके साथ किसी उलझे नहीं किसी दिक्कत में। इसके बाद शुक्र जब यहाँ जाएंगे, हालांकि ये अग्नि राशि है, अग्नि तत्व है सिंह का, और शुक्र उसमें वहां बहुत बढ़िया फील नहीं करते हैं, पर लग्नेश एकादश में जा रहा है तो लाभ होगा, इनकम भी आएगी, वो भी सडन लाभ हो सकता है आपको। कुछ ऐसे सोर्सेस से भी धन आ सकता है जिसके आपने नहीं सोचा था। यहाँ पर स्टॉक मार्केट आदि से हो सकता है, कहीं आपने इन्वेस्ट कर रखा था वो आपका बढ़ सकता है। और ये सिंह में कब तक रहेंगे? ये रहेंगे आपके 2 अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर तक, 2 नवंबर तक रहेंगे। और इसके बाद शुक्र जो है आपके 12वें भाव में पहुंच जाएंगे। लग्न का स्वामी 12वें भाव में जाएगा, यात्राएं होंगी, विदेश यात्रा होंगी, खर्चा होगा, व्यय होगा, सुख भोग आपकी लाइफ में आएंगे। सुख भोगों में कोई गलती नहीं है। ईश्वर ने ये तरह तरह के भोजन, अच्छे कपड़े, ये सब इसीलिए दिया है कि भाई आप थोड़ा बहुत उसको इंजॉय करें, क्योंकि उसका बोलते हैं ना चिदानंद रूपा शिवोहम, शिवा भी आनंद है इस वजह से। पर उस आनंद में ही डूब जाना, उसके चक्कर में अपने लक्ष्य को ही भूल जाना, वो गलत है। अगर किसी के आनंद में डूब डूबना ही है तो फिर भक्ति है, ज्ञान है, कर्मा है, और जिसको भगवान कृष्ण यज्ञ बोलते हैं, यज्ञादि कर्म कर, मतलब भक्ति में नहीं तो दूसरों के लिए, प्रभु के लिए, किसी के लिए कर्म कर, वो जो सही रास्ता है वो है। पर यहाँ सुख भोग आएंगे उस उस मामले में अच्छा है, भले ही शुक्र नीच के हों, कोई दिक्कत नहीं है। बारहवें भाव में लग्न से अच्छा देते हैं, राशि से भी अच्छा देते हैं। हाँ, थोड़ा सा आ, स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे क्योंकि अपने से बारह जा रहा है, इस वजह से आप हर हर गोचर बदल जाता है हर राशि में, अपने से बारह जा रहा है तो उसमें थोड़ा सा ये है मेटलिस्टिक सक्सेस फिर भी देंगे। रिश्तों में थोड़ा सा वो कर सकते हैं, मतभेद ला सकते हैं, उसके लिए भी यहाँ पर अष्टक वर्गा में अच्छे पॉइंट नहीं है, तभी रिजल्ट आएगा। अब इसके बाद शुक्र तुला में आ जाएंगे साल के एंड में 30 नवंबर से 24 दिसंबर तक। वो भैया मालव नाम का महापुरुष योग बन जाएगा आपके लिए। और इस समय केतु तो यहाँ पर होंगे नहीं, केतु ऑलरेडी यहाँ जा चुके होंगे।
राहु का गोचर ऑलरेडी शुभ हो चुका होगा, तो साल का जो आखिरी महीना होगा आपको बहुत सारी सुख सुविधाएं, आनंद भोग, इसके साथ साथ सक्सेस भी दे सकता है। अगर आप फिल्म इंडस्ट्री में हो तो आपको मूवी आदि मिल सकती है, आप मीडिया आदि में हो आपकी कोई चीज़ हिट हो सकती है, आपको पैसा मिल सकता है, शादी विवाह के लिए हर तरह से शुभ है। बस थोड़ा सा इसमें भी ये शुक्र है, शुक्र लगन में आता है तो आपको झुकाव कराता है, कलात्मक रुचियां बढ़ाता है, आप में क्रिएटिविटी बढ़ाता है, आनंद भोग के प्रति, साथ में प्रेम, स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, ब्लैक मैजिक, ये सब एस्ट्रोलॉजी, ज्योतिषीय, गुरु के साथ साथ शुक्र का भी फील्ड है, यहाँ पर भी आपका ध्यान जा सकता है। तो आपको एक बैलेंस अप्रोच करनी है। देखिए ऐसा कोई हर जगह हर चीज नहीं चलती साहब, सफलता का कोई ऐसा जादुई फलसफा नहीं होता, बुद्धिमानी से काम लेना पड़ता है हमको। जैसे कि अदब कह सकते हैं, संस्कार कह सकते हैं, किसी के सामने तहजीब से बात करना अच्छी बात है ना, शरीफ होना आपका आपका बढ़िया बात है, पर हर जगह वो भी नहीं समझता। जिसमें खुद में संस्कार नहीं है वो आपको आपके संस्कारों की कहाँ कद्र कर पाएगा। तो समझदारी से काम लेना होगा। एक भी कोई भी लाइन ऐसी नहीं है उसको हर जगह लगा दो, हिट हो जाए, फिट हो जाए। जैसे सफल, जैसे मेहनत करना अच्छी बात है, बिल्कुल अच्छी बात है। कुछ लोग कहेंगे यार ये तो बहुत सारे मजदूर लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं, वो सफल क्यों नहीं हो गए। आप समझ रहे हैं, ये संवाद नहीं है, विवाद है, ये ये तर्क नहीं है, कुतर्क है। तो समझना है रास्ता आप ही को निकालना है और आप ही उस पर चल सकते हैं। तो वो वाली बात है। पर हाँ, शुक्र का यहाँ पर नो डाउट अच्छा गोचर है, बढ़िया गोचर है, और ये शुक्र का पूरे साल का हमारा सफल तय हो गया। भाग्य को देख लेते हैं, थोड़ा सा भाग्य को भी बढ़ा लेते हैं, भाग्य कैसा रहेगा। शुरुआत में अच्छा है, पर सत्रह जनवरी के बाद ज्यादा अच्छा है, क्योंकि धनु में बैठे हैं बुध और अपने ही भाव को देख रहे हैं, और महीने की शुरुआत में ही कम्युनिकेशन के भाव में है, एफर्ट के भाव में है, तो एफर्ट, हार्डवर्क, मेहनत वहां आप करते रहोगे तभी भाग्य आपका साथ देगा। अपने आप को अपग्रेड करते रहोगे तभी भाग्य आपका साथ देगा। हमारा कुछ लोग कहते हैं यार नौकरी लग गई अब क्या करना हमें, कुछ लोग कहेंगे यार हमारा तो रिटायरमेंट हो गया, अब क्या करेंगे लाइफ में, अब क्या अपग्रेड करें। अच्छी अच्छी बुक्स पढ़िए आप, अच्छी अच्छी बातें सीखिए जीवन में, अपने स्वास्थ्य को के लिए कुछ कीजिए, स्विमिंग की सीखिए, और नहीं तो घर पे थोड़ी एक्सरसाइज, कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए, बातें करने का तरीका सीखिए आप। आपको कोई फॉरेन लैंग्वेज में इंटरेस्ट है आप उसको सीखिए, हिंदी को ही इतना सुधारिए कि जब लोग आपसे बात करें कहें भाई ये कैसे हो गया, आप इतनी अच्छी तरह बात कर पा रहे हैं। तो जीवन में हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहिए, करते रहिए। इसका मतलब डिससेटिस्फैक्शन नहीं है, इसका मतलब है बहते रहना। और जीवन चलने का नाम है, बहते रहने का नाम है। और पानी तभी तक शुद्ध और स्वच्छ और दूसरों को पोषित कर सकता है जब तक वो बहता रहे। तो बुध हमको ये दिखा रहे हैं, पर बुध धनु में कब तक रहेंगे? बुध रहेंगे धनु में दो फरवरी तक, आप कह सकते हो पूरी जनवरी बुध का अच्छा गोचर है। उसके बाद चतुर्थ में आएंगे, चतुर्थ में आएंगे और तो यहाँ पर शनि ऑलरेडी नहीं रहे होंगे, शनि तो जनवरी में ही आपके यहाँ आ चुके हैं, यहाँ पर रहेंगे। तो बुध जब यहाँ आएंगे तो चौथे भाव में बुध को कहा गया शत्रु थोड़े से आपको कोशिश कर सकते हैं, कुछ पॉलिटिक्स आदि आपके खिलाफ हो सकते, थोड़ा ध्यान रखें, आपको जो लग सकता है इस तरह के लोग हैं वो थोड़ा प्रयास करेंगे आपको नुकसान करने का, पर कुछ खतरनाक बात नहीं है। आपको रियल एस्टेट, जमीन आदि का लाभ यहाँ पर हो सकता है इस समय, क्योंकि भाग्येश जो है चतुर्थ में जा रहा है, माता से कुछ भाग्य लाभ हो सकता है, अच्छा गोचर है। और इसके बाद बुध यहाँ पर आ जाएंगे, शनि यहाँ पर ही रहेंगे। बुध शनि की युति ठीक होती है, अच्छी होती है, व्यक्ति सीरियसली किसी बात को सोचता भी है, क्योंकि शनि की उसमें मैच्योरिटी है, सीरियसनेस है, और बुध की योग्यता भी है। खूबसूरत योग बन रहा है यहाँ पर, ये योग कारक बन रहा है आपका। और ये कब बनेगा? कुंभ में जब रहेंगे, ये आपका 21 जनवरी से 14 फरवरी तक इस तरह का, माफ कीजिएगा हम बुध को देख रहे हैं ना, तो ये आपका रहेगा 27 फरवरी से लेकर 15 मार्च तक। बहुत खूबसूरत योग है। स्टॉक मार्केट आदि से भी आपको लाभ हो सकता है ऐसे इन्वेस्टमेंट से जो आपने बहुत सोच समझ के करोगे या फिर सोच समझ के किया है, जल्दबाजी में नहीं। शनि जल्दबाजी में जट नहीं, मैच्योरिटी से, सीरियसनेस, रिलेशनशिप के लिए भी बहुत बढ़िया रहेगा, प्रेम के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। पर अगर आप रेस्पॉन्सिबल हैं, आप मेहनती हैं, आप उन चीज़ों को कर रहे हैं जो आपका दायित्व है, आप जो ट्रेडिशन चीज़ें हैं उनके प्रति आपके अंदर रेस्पेक्ट है, शनि की क्वालिटीज़ को आप अपना रहे हैं, तो चीज़ें ठीक रहेंगी। अदरवाइज ये आपको ड्राइनेस ला सकता है, थोड़ा सा बड़े बच्चे मतलब पहले बच्चे के साथ थोड़ा डिफरेंस आ सकता है, पढ़ाई लिखाई में थोड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है, है ना, क्योंकि यहाँ से शनि की दृष्टि सप्तम भाव पर आएगी जहां पर गुरु आपके रहेंगे, और गुरु रहेंगे यहाँ पर आप इकतीस इक्कीस अप्रैल के बाद, तो गुरु भी यहाँ पर नहीं होंगे इस समय, गुरु यहाँ पर रहेंगे। पर अल्टीमेटली शनि की तीसरी दृष्टि आपकी आएगी यहाँ पर, और यहाँ पर आपके कौन होंगे इस समय? राहु होंगे ना, राहु बैठे हुए होंगे। तो इसकी वजह से रिलेशनशिप में थोड़ा सा आपको बुद्धिमानी से काम लेना पड़ेगा आपका। ये यहाँ पर शनि दिखा रहे हैं, शनि की बुध की दोनों की दृष्टि यहाँ पर लाभ देने वाली है। और इसके बाद जो बुध आएंगे मीन में जाएंगे, यहाँ ये नीच के होते हैं, नीच के हो जाते हैं, तो इस नीच के मतलब भाग्य बहुत ज्यादा साथ नहीं देने वाला, थोड़ा सा आप इसे ये कह सकते हो। और फॉरेन ट्रेवल आदि करा सकता है, क्योंकि विदेश के भाव को बुध देख रहे हैं और यहाँ पर उनकी मूल त्रिकोण राशि है उसको देख रहे हैं, तो नीच का ग्रह भी हमेशा खराब नहीं होता, सामने वाले भाव के लिए अच्छा रहता है कहीं ना कहीं, अपने ही राशि को देख के उसमें तो कुछ ना कुछ अच्छा करेगा ही। और ये फॉरेन लैंड का है, खर्चे का भी है ये, तो को खर्चा बढ़ेगा बढ़ेगा, पर वो खर्चा कहीं ना कहीं आपके लिए शुभ होगा यहाँ पर। पर भाग्य उतना तेज साथ ना दे, खासकर कि मदरलैंड में इसकी पॉसिबिलिटी है और कुछ एफर्ट हार्डवर्क आपको करना पड़े। तो देखिए जो बुध जो है ना, जो मीन में रहेंगे, जहां पर वो नीच के हैं, वो आपका बन रहा है 16 मार्च से लेके तीस तीस मार्च तक यहाँ पर रहेंगे। इसके बाद वो आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे, और यहाँ पर वो रहने वाले हैं आपके 31 मार्च से लेके 6 जून तक। तो काफी लंबा समय हो गया जहां पर बुध रहेंगे यहाँ पर, और इसमें वो कुछ समय वक्री भी रहेंगे, क्योंकि बुध का जो वक्रत्व है जो मेष में आएगा वो आएगा आपका 21 अप्रैल से लेकर 14 मई तक। तो जब जब वक्री रहेंगे तब हल्का सा ख्याल रखना है। और पर ये ओवरऑल पॉजिटिव गोचर है, क्योंकि नवमेश जो है वो आपके सप्तम में आ रहा है, साथ में बारहवें भाव का स्वामी भी आ रहा है, तो विदेश से आपको कोई पार्टनर मिल सकता है, पार्टनरशिप हो सकती है बिजनेस के लिए, भाग्य की अपॉर्चुनिटी आ सकती है, भाग्यशाली पार्टनर आपको मिल सकता है, उसके लिए बहुत बढ़िया है। आपके पार्टनर की लाइफ में हायर एजुकेशन आ सकती है, पार्टनर की लाइफ में कोई खर्चा भी आ सकता है, क्योंकि ये भाव खर्चे का है, व्यय का, स्पिरिचुअलिटी अध्यात्म का भी है, तो वो आपके लाइफ में आ सकता है, आपके पार्टनर की लाइफ में आ सकता है। यहाँ से जो बुध है वो आपके लग्न को भी देखेंगे, लग्न को देखते हुए दिखाई देंगे। और इस समय यहाँ पे केतु तो होंगे ही, केतु होंगे, यहाँ पर राहु होंगे आपके, क्योंकि ये अक्टूबर में बदलने वाले हैं ना, इस वजह से। तो यहाँ पर बुध राहु के जब साथ आएंगे तो थोड़ा सा पिता के साथ मतभेद हो सकता है, अदरवाइज बुध जो है यहाँ पर शुभ गोचर आपके कर रहे हैं। इसके बाद अब चूंकि जून तक जाएंगे, अप्रैल में गुरु यहाँ से जा चुके होंगे, अप्रैल में बुध भी यहाँ पर रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये अब मार्च से ना, 31 मार्च से, और गुरु बदलने वाले हैं 21 अप्रैल, तो 21 अप्रैल तक जब गुरु यहाँ पर बैठे हुए हैं तो माफ कीजिएगा 21 अप्रैल के बाद गुरु यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर गुरु आ जाएंगे। तो आप ये कह सकते हो 21 अप्रैल के बाद चूंकि गुरु यहाँ पर आ जाएंगे तो ये फिर थोड़ा सा मैरिज लाइफ के लिए शुभ हो जाएगा, बेटर हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, कहीं ना कहीं रिलेशन के लिए अच्छा हो जाएगा। पर 21 अप्रैल से पहले चूंकि यहाँ पर गुरु नहीं होंगे, राहु बुध होंगे, तो थोड़ा समझदारी से ध्यान ध्यान रखना एक दूसरे का, वाणी में थोड़े से आप कुछ ज़्यादा एम्बिशियस होकर कुछ कर सकते हो। वैसे राहु बुध को अच्छा माना जाता है, बुद्धि देता देता है, चतुराई देता है, पर कभी कभी व्यक्ति थोड़ा सा ना ज़्यादा लालची हो सकता है, एम्बिशन बिजनेस में उसके कह सकते हैं रिश्तों को खराब कर सकती है, वहां आपको ध्यान रखना है। 21 अप्रैल के बाद इस चीज में बेटरमेंट आ जाएगा। इसके बाद बुध जो है वृषभ राशि में जाएंगे और वो जाएंगे आपके 7 जून से लेके 26 जून तक, यहां पर जाएंगे, वृषभ में जाएंगे। बुध का अष्टम में गोचर अच्छा माना गया वैसे, पर भाग्य का स्वामी होकर अष्टम में जा रहा है तो बहुत बढ़िया नहीं मानेंगे। वही होता है, हर कुंडली ना अलग अलग होती है, हर गोचर एक तो किताब में तो लिख दिया, पर हर लगन के हिसाब से अलग है, फिर आपके जन्म कुंडली के हिसाब से भी अलग है, क्योंकि ये बुध लगन से तो अष्टम जा रहे हैं, चंद्रमा से कहाँ पर है, या चंद्रमा से तो अष्टम जा रहे हैं, लगन से कहाँ पर है, दोनों से शुभ है तो बहुत शुभ हो गए, सूर्य से कहाँ पर है, जब जिस ग्रह की फिलहाल महादशा चल रही है वो कहाँ चल रहा है, किसके ऊपर से जा रहा है, उसका भी अंतर पड़ेगा। यहाँ पर कोई शुभ योग है आपकी कुंडली में, इनहेरिटेंस आदि मिलने का योग है तो उसको बढ़ा देंगे, आपके इनहेरिटेंस आदि दिला सकते हैं, आपको गिफ्ट आदि दिला सकते हैं ये बुध। इसके बाद बुध यहाँ मिथुन में आएंगे, जो कि सौभाग्य योग है, और मिथुन में जो बुध आ रहे हैं वो आपके 24 जून से लेकर 7 जुलाई तक बहुत अच्छा ये गोचर है, बहुत बढ़िया गोचर है। भाग्य का लाभ होगा, पिता को लाभ हो सकता है, टूर ट्रेवल से आपको लाभ हो सकता है, विदेशों से आपको लाभ हो सकता है, दर्शन में आपकी रुचि है उसके लिए बहुत बढ़िया है, हायर एजुकेशन के लिए आपका बहुत बढ़िया है, प्रयास के लिए बहुत अच्छा है, छोटे भाई बहनों की लाइफ में भी कुछ ना कुछ यहाँ से पॉजिटिव इफेक्ट आएगा। इसके बाद बुध दसम में आएंगे, दसम में बुध अच्छा माना जाता है। नवम में बुध हो तो कभी कभी किसी को आपसे जलन हो सकती है, कोई आपके लिए कुछ पीछे से जो लोग पॉलिटिक्स आदि कर सकते हैं, शत्रुता मतलब कंपटीशन से थोड़ा बह रह सकता है, वहां थोड़ा ध्यान रखना है, अदरवाइज अच्छा है। अब चतुर्थ में जब बुध आ गए कर्क राशि में, हालांकि मित्र राशि नहीं है, पर दसम में बुध आपके लिए अच्छे रहेंगे। और जो कब तक है, 8 जुलाई से लेकर 24 जुलाई तक कार्य के क्षेत्र में आपको लाभ होगा। कोई अच्छा, अगर आप जॉब की तलाश में है तो गवर्नमेंट जॉब आदि आपको मिल सकता है, क्योंकि नवमेश दशम में जाकर धर्म कर्म अधिपति योग बना रहा है, गवर्नमेंट जॉब आदि मिल सकता है। खास करके अगर आप जर्नलिज्म में हैं, सेल्स मार्केटिंग में है, राइटिंग में है, टीचर हैं, कुछ बुध से संबंधित काम है, एडवाइस देने का काम है, तो उसमें आपको सफलता मिल सकती है। वाणी से संबंधित कोई कार्य है उसके लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। इसके बाद बुध आपके सिंह में जाएंगे, जहां उनकी मित्र राशि है सिंह और एकादश भाव है, तो शुभ योग बन रहा है। फिर भाग्येश जो है वहां पर आ रहा है और ट्वेल्थ का स्वामी आपका दिया हुआ पैसा जा सकता, आ सकता है, जा नहीं सकता, आ सकता है उल्टा, फॉरेन से आपका लाभ हो सकता है। बड़े भाई बहनों या या आपके जो पार्टनर्स हैं उनके ऊपर आपका थोड़ा खर्चा होगा, वो कहीं ना कहीं अच्छा होगा, आपको लॉन्ग रन में वो आपको कुछ ना कुछ लाभ देने वाला होगा। ये जो बुध यहाँ पे ये दिखा रहे हैं। इसके साथ साथ भाग्य का स्वामी एकादश में है, तो आपको आपके बड़े भाई बहन सीनियर्स आदि के थ्रू कोई भाग्यशाली अपॉर्चुनिटी भी यहाँ से मिल सकती है। रियल एस्टेट के लिए भी अच्छा है, क्योंकि भाग्येश जो है पंचम भाव को देख रहा है, वहां से शनि जो है जो आपके योग कारक हैं आमने सामने आ रहे हैं, जो कहीं ना कहीं भाग्य का स्वामी चतुर्थ और पंचम का स्वामी एक दूसरे को देखकर एक अच्छा योग बना रहे हैं, तो स्टॉक मार्केट आदि में भी जबरदस्त लाभ का ये गोचर में योग बना हुआ है। जन्म कुंडली में होगा तो आपको लाभ मिलने का चांसेस बन जाएगा। जैसे कि चांसेस इसलिए क्योंकि भाई हम मेहनत कर रहे हैं, हार्डवर्क कर रहे हैं, उसका भी अपना रिजल्ट है, हमने एफर्ट कितना लगाया। वो बोलते हैं ना कि भाई संवाद करो विवाद मत करो, तो संवाद ये है कि भाई यहाँ पर बहुत अच्छा योग बन रहा है और इसकी पॉसिबिलिटी है। विवाद ये है कि हंड्रेड परसेंट होगा नहीं कह सकते। जन्म कुंडली में नए नए योग हैं, फिर आपने आ, क्या कहेंगे प्रयास कितना किया है उसका भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किसी चीज़ को किस तरह ले रहे हैं, इसलिए तो पैदा ही हुए हैं, जन्म ही इसलिए हुआ है। कुछ ऐसा आ, मतलब अगर सब कुछ लिखा ही है, सब कुछ होना ही है, वैसे ही होगा, कोई फर्क ही नहीं पड़ना, तो फिर लिखना क्या देखना क्या, हम करने ही क्या है। फिर अपने जो कर्म है उसका रिजल्ट तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में हम जो कर रहे हैं उसका रिजल्ट भी मिलेगा और आगे वाले रिजल्ट को भी हम प्रभावित करेंगे अपने कर्मों से। तो बुध आगे आपके सिंह में, अब सिंह के बाद वो आपके बारहवें भाव में जाएंगे तो स्वास्थ्य का हल्का सा ध्यान रखेगा, विदेश आपको ले जा, खर्चा यहाँ पे हो सकता है, लॉस भी थोड़ा बहुत हो सकता है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। या फिर किसी के ऊपर आप दान दो, कुछ ऐसा करो, कुछ अच्छी चीज़ें भी आप कर सकते हो। बारहवें भाव कुछ अच्छी चीज़ों का भी है, थोड़ा व्यवसन का भी है, एडिक्शन का भी है, छोड़ने का भी है चीज़ों को। आपके पास की अपॉर्चुनिटी तो होगी, पर आप उसको सिर्फ इसीलिए छोड़ दोगे कि शायद यार बहुत कठिन है यार, पर कठिन किसकी लाइफ में नहीं होता, कौन मेहनत मेहनत नहीं कर रहा। आपको लग रहा होगा दूर से नहीं कर रहा, पर कर तो जरूर रहा है, उसके पास आप है नहीं। और जो न्यूज़ है उसमें शायद वो दिखाते नहीं है कि लोग करते क्या हैं, मेहनत कैसे करते हैं, फट करते हैं नहीं करते हैं, सिर्फ वही दिखाते हैं कि जो सामने दिखता है, है ना। जैसे अब्दुल कलाम जी हैं आपके, उन्होंने कहा है सूरज की तरह जलना, चमकना चाहते हो तो सूरज की तरह जलना सीखो। और भी बहुत सारा ऐसा है, पिकासा जी की जो कहानी है वो आपने सुनी होगी, पेंटिंग वाली, वो बहुत अच्छी कहानी है कि 30 साल लगे उनको प्रैक्टिस करते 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 तब जाके वो इस योग बन पाए कि 30 सेकंड में ऐसी ड्राइंग कर पाए जिसको कोई 50 लाख रुपए दे या 60 लाख रुपए दे। तो मेहनत तो नहीं दिखी किसी व्यक्ति को, पर जब उन्होंने यार थोड़ी सी देर में पेंटिंग बनाई और उसकी इतनी कीमत है, बस नाम से बिक्री है, ऐसा नहीं है। जो दिखता है वो होता नहीं है, जो होता है वो दिखता नहीं है, इसीलिए संसार माया है। इसके बाद बुध जो है तुला में आ जाएंगे और ये यहाँ पर तुला में आएंगे। आ, इससे पहले यहाँ पर बारहवें भाव में बुध नीच के भी, माफ कीजिएगा, बुध जो है ना अपनी राशि में है, यहाँ पर उच्च के हैं, तो विदेश में खासी सफलता आपको दिला सकता है। इसके बाद तुला में आएंगे, मित्र की राशि में, बहुत बढ़िया हम इसको कह सकते हैं। वो ये इसको हम निकाल देते हैं यहाँ पर, क्योंकि इसके बारे में, शुक्र के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। और तुला में आएंगे, और तुला में कब तक हैं आपके, 19 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक, और 29 अक्टूबर को आपके राहु केतु बदल जाएंगे, तो कुछ तो राहु केतु एंड की तरफ होंगे। सिर्फ शुरुआत में जब आएंगे थोड़ा राहु से उन बुध की मुलाकात होगी, तो शुरुआत में ही थोड़ा वाणी का ख्याल अवश्य रखना है, पर बाद में ये आपका भाग्य का स्वामी लग्न में आया हुआ है, खूबसूरत योग है, बढ़िया योग है। विदेश का स्वामी लग्न में आया है तो आपको खर्चा वगैरह तो कहीं से दे सकता है, पर इसको लकी माना जाएगा, बढ़िया माना जाएगा। बुध जब लग्न में आए तो थोड़ा सा हेल्थ का ख्याल रखना चाहिए, मन थोड़ा भटकता है, ये बात तो है। इसके बाद वृश्चिक में जाएंगे जो कि 6 नवंबर से लेकर 26 नवंबर तक है। धन के लिए, पैसे के लिए बढ़िया है, फैमिली के लिए बढ़िया गोचर है, भाग्य के लिए भी अच्छा गोचर है, पर मेहनत से भाग्य बनेगा, क्योंकि अपने से 1 2 3 4 5 6 जा रहे हैं तृतीय भाव से, और बारहवें भाव से भी तृतीय जा रहे हैं, तो एफर्ट, हार्डवर्क, मेहनत तो कराएगा, पर धन के लिए अच्छा है। खास करके अगर बुध से संबंधित आपका काम है, टीचर हो, बॉय से संबंधित है, मैनेजमेंट है, सेल्स है, मार्केटिंग है, प्लानिंग है, किसी तरह का आपका इस तरह का काम है, तो उसमें बुध जो है आपको लाभ देंगे। वृश्चिक के बाद फिर साल के एंड में जो है बुध जो है धनु में आ जाएंगे, जहां से उन्होंने अपनी यात्रा शुरू की थी, जो होगा आपका 27 नवंबर से लेकर 27 दिसंबर तक, मतलब साल खत्म हो जाएगा। यहां पर आकर बुध आपके एंडिंग कर देंगे। तो हमने बुध देख लिया, आपके शुक्र देख लिए, जो सबसे महत्वपूर्ण ग्रह थे वो आपके देख लिए, लगभग सारी बातों पे ध्यान दिया। बाकी महीने का जो हॉरोस्कोप है वो तो बनेगा ही, उसमें और डिटेल में होगा। I hope, मुझे आशा है कि आपको ये समझ में आएगा, बढ़िया लगेगा। और कुछ खास बातें और हैं जिनको हमको जोड़ देते हैं, जहां हमको ख्याल रखना है, जैसे कि आ, मंगल जो है ना आपके सबसे अकारक ग्रह मानते हैं हम इनको, मंगल को बहुत अच्छा नहीं मानते हैं। तो मंगल जब आपका नीच का होगा उस समय, तो मंगल जब वक्री होंगे, देखिए तीस अक्टूबर से लेके और एक जनवरी, मतलब साल की शुरुआत में मंगल वक्री है, तो रिश्तों का आपको थोड़ा सा ख्याल रखना है, ये चीज है। इसके साथ साथ शुक्र जो वक्री हो रहे हैं वो आपके 23 जुलाई से लेकर 3 सितंबर तक शुक्र वक्री हैं, तो रिश्तों के मामले में और आपके स्वास्थ्य के मामले में भी इस समय थोड़ा सा अच्छा नहीं कह सकते, ध्यान रखना, डरने की कोई बात नहीं है। गुरु चांडाल योग 10 मई से लेकर 10 जून तक इसका थोड़ा प्रभाव रहेगा आपका, जो कि मेष राशि में बनेगा, रिश्ते के भाव में बनेगा, तो यहाँ पर भी थोड़ा रिलेशनशिप, वैसे भी तुला जो है ना relationship, partner, partnership, other people को बहुत इंपॉर्टेंट देते हैं, तो यहाँ थोड़ा सा ख्याल रखना है आपको। सूर्य ग्रहण जो पड़ने वाला है वो पड़ेगा आपका 24 अप्रैल को सूर्य ग्रहण होगा। इसके बाद चंद्र ग्रहण होगा आपका 5 मई को तुला में, सूर्य ग्रहण होगा मेष में, और इसके बाद फिर से सूर्य ग्रहण आएगा अक्टूबर में जाकर, जो 14 अक्टूबर को पड़ेगा। इसके बाद चंद्र ग्रहण आएगा आपका 28-29 अक्टूबर को मेष में। तो ये ग्रहण वाले दिन है, इन दिन कोई बहुत बड़ा नहीं करते नॉर्मली, थोड़ा सा ध्यान रखते हैं। और भाग्य की हमने बात कर ही ली कि बुध जो है वक्री रहेंगे साल की शुरुआत में, इसके बाद आपके 21 अप्रैल से लेकर 14 मई में, और इसके बाद 24 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक बुध वक्री रहेंगे। बुध चूंकि आपके इंपॉर्टेंट ग्रह हैं तो इसका ध्यान रख सकते हैं। साल के एंड में भी 13 दिसंबर से लेकर 1 जनवरी तक अगले साल की 2024 की बुध वक्री रहेंगे। तो हल्का सा बोलते हैं कि भाई भाग्येश वक्री है तो उतना बढ़िया नहीं मानते, पर अगर आपकी कुंडली में वक्री है तो फिर वो आपको अच्छे रिजल्ट देता है उल्टे। इसके बाद गुरु की बात कर लेते हैं। गुरु जो है वो वक्री रहेंगे आपके 4 सितंबर से लेकर 30 दिसंबर तक, मतलब साल के एंड में, और शनि वक्री रहेंगे आपके 17 जून से लेकर 3 नवंबर तक। तो आप ये कह सकते हो कि 4 सितंबर से लेकर 3 नवंबर तक शनि और गुरु दोनों वक्री रहेंगे। तो ये वो समय रहेगा धार लगाने का। धार लगाने का मतलब आप जो कर रहे हो उसमें सुधार लाने का। जैसे आप पेड़ को काट रहे हो किसी कुल्हाड़ी से तो उसमें धार लगाते हैं, नहीं तो फिर अगर मेहनत ही करते रहो, ये मत देखो सुधार ना लाओ तो उस पेड़ भी नहीं कटते, मेहनत भी बेकार जाती है। इसी बात को कुछ लोग कहते हैं ना मेहनत करना अच्छा है, पर फिर कुछ लोग ये तर्क देते हैं, कह सकते हैं कुतर्क देते हैं कि भाई वो लोग मजदूर लोग तो बहुत मेहनत करते हैं और उससे तो रिजल्ट नहीं आता है। तो हर जगह हर चीज़ नहीं चलती साहब, सफलता का कोई जादुई फलसफा नहीं होता। वो एक बात है अपनी जगह सही है, पर एक बात और भी है, आपकी मेहनत से किसी को क्या फर्क पड़ता है, आप क्या कर रहे हो, आपको दुनिया को तो उससे फर्क पड़ता है ना, उनको क्या मिल रहा है। आप बैठे रहो पर आपकी वजह से दुनिया का लाभ होगा तो आपको लाभ होगा। तो स्मार्ट वर्क भी उसमें इसी वजह से आ जाता है कि भाई अब कोई पड़ोसी कितना मेहनत कर रहा है अपने कमरे में बैठ के, आपको क्या फर्क पड़ता है। हाँ, अगर वो जो कर रहा है उससे आपको लाभ हो रहा है किसी भी तरह से, चाहे आप वो मनोबल आपका बढ़ रहा है, आपको मोटिवेशन मिल रहा है, आपको कहीं ना कहीं लाइफ में किसी भी तरह से लाभ होगा, तो फिर आप आपको उसका इफेक्ट मिलेगा लाइफ में। तो सिर्फ मेहनत से भी काम नहीं चलता, ये भी बात है। पर हाँ, हर चीज़ का एक लॉजिक होता है कि भाई गुरु और शनि जो है वक्री हैं तो गोचर के नाम पे हम ये कह सकते हैं कि बहुत ग्रेट समय नहीं है, पर अगर आपके दशा महादशा दूसरी है तो हो सकता है। पर फिर भी रिकमेंड करूंगा इस समय कोई बहुत बड़ा परिवर्तन ना करें। ऐसा ना करें कि बिजनेस को छोड़ के किसी काम में घुस गए, काम मतलब सर्विस में आ गए, सर्विस छोड़ के बिजनेस में चले गए, उस हिसाब से थोड़ा सा समय रहेगा। अस्त की बात है, अस्त में कोई डरने की बात नहीं है, पर फिर भी अस्त रहेंगे गुरु 2 अप्रैल से लेके 28 अप्रैल तक, और शनि अस्त रहेंगे आपके 5 फरवरी से लेके 8 मार्च तक। ये अस्त समय होता है। अस्त समय होता है कार्य के क्षेत्र में, जब शनि वक्री हो तो कार्य है, बॉस है, लोगों के साथ थोड़ा सा आपको रिश्तों को बना के रखने की कोशिश करनी चाहिए। जब गुरु वक्री हो तो आपको अपने से बड़े हैं, गुरु हैं, रेस्पेक्टेड व्यक्ति हैं, आपके पिता हैं, आपके बड़े भाई बहन हैं, उनके साथ या उनकी लाइफ में कुछ थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव रह सकता है। तो इसी के साथ अब इस वीडियो को विराम देते हैं। बहुत कुछ हो गया, बहुत लंबा वीडियो हो गया, पूरी साल का वीडियो है, थोड़ा सा लंबा तो होना ही था, तो उसके लिए आप माफ़ी की माफ़ी दीजिएगा। आपको अगर अच्छा लगा, पसंद आया तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा जितना आप कर सकते हैं, कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, घंटी वाला बटन अवश्य दबा दीजिएगा और आप अपना सहयोग बना के रखें। आपके सहयोग का मैं बहुत आभारी हूँ। मैंने डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम आदि का लिंक दिया है, तो फॉलो कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, सभी का ख्याल रखें। नमस्कार।